lakshmikant के सीरीज में आप सबका स्वागत है दोस्तों। आज के ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि दो महत्वपूर्ण चार्टर अधिनियम 1833 का और 1853 का बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। मैं भी UPSC की तैयारी करता हूँ, आप लोग को तैयारी कराता हूँ और बहुत अच्छे से समझाता हूँ, ऐसा आपको कोई नहीं समझाएगा, ठीक है। इसलिए आप वीडियो में बने रहिए, बहुत आसान तरीका से एक शॉर्ट नोट्स की तरह आपको बताऊँगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला है चार्टर अधिनियम 1833। तो 1833 का चार्टर अधिनियम जो था यह केंद्रीकरण की दशा में अधिनियम सबसे इम्पोर्टेंट था, अहम कदम था, बहुत इम्पोर्टेंट था, ठीक है। इसकी विशेषताएं क्या थी, तो इसकी विशेषता इस प्रकार है, देखिए आपके सामने है कि जो बंगाल के गवर्नर हुआ करते थे उसे अब भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। और भारत के गवर्नर जनरल के अधीन क्या होता था, तो सभी नागरिक और सैन्य शक्तियाँ निहित होती थी, ठीक है। जब बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया तब तब तो सारी शक्तियाँ यानी पूर्ण क्षेत्र पर नियंत्रण किसका हो जाएगा, अब किसका हो जाएगा, भारतीय क्षेत्र पर पूर्ण नियंत्रण हो गया। पहले बंगाल के गवर्नर जनरल हुआ करते थे, भारत के गवर्नर जनरल हुआ करते हैं, मतलब अब भारत के संपूर्ण क्षेत्र पर नियंत्रण हो गया, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि किस एक्ट के द्वारा भारतीय क्षेत्र पर पूर्ण नियंत्रण हो गया, तो वह एक्ट था कौन सा, वह एक्ट था 1833 का चार्टर एक्ट, ठीक है। और पहली बार किसको, तो लॉर्ड विलियम बेंटिक को भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बनाया गया। याद रखिएगा भारत का पूछ रहा है, ऐसा नहीं कि बंगाल का पूछ रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले भारत का गवर्नर जनरल किसको बनाया गया, तो लॉर्ड विलियम बेंटिक को बनाया गया, ठीक है। आप लोग कमेंट करके बताइए कि बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, ठीक है। तो चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट में क्या कह रहा है कि नेक्स्ट में जो है मद्रास है, बम्बई है, उसके गवर्नर जनरल की जी जो विधायिका शक्ति थी, लेजिस्लेटिव पावर थी, उस शक्ति को क्या कर दिया, उसे वंचित कर दिया गया। विधायिका शक्ति से क्या कर दिया गया, वंचित कर दिया गया। किसको, मद्रास और बम्बई के गवर्नर जनरल को। देखिएगा आगे फिर एक एक एक्ट आएगा जिसमें विधायिका शक्ति को वापस दे दिया जाएगा, ठीक है। तो क्या किया गया कि विधायिका शक्ति को वापस ले लिया गया और, और भारत के गवर्नर जनरल को, किसको, भारत के गवर्नर जनरल को क्या कर दिया गया, विधायिका के असीमित अधिकार प्रदान कर दिए गए। जब बम्बई के और मद्रास के गवर्नर जनरल से विधायिका शक्ति ले ली गई तो किसको दे दिया गया, तो विधायिका को, भारत के गवर्नर जनरल को विधायिका की असीमित असीमित शक्ति दे दी गई, ठीक है। थोड़ा तेज में पढ़ा रहा हूँ क्योंकि यह जल्दी जल्दी बताने में अच्छा लगता है, ठीक है। और आप लोग का भी रिवीजन हो जाएगा क्योंकि पढ़ना थोड़े है ज़्यादा, आप लोग पढ़िए और आप इसे रिवीजन कीजिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं और क्या हुआ। तो देखिए यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो पहले बनाए गए कानून है उसे क्या बोलते हैं, उसे नियामक कानून बोलते हैं। जो पहले बनाए गए कानून है उसे नियामक कानून बोले गए और जो बाद में बनाए गए कानून है उसे हम एक्ट और अधिनियम बोले, ठीक है। तो सबसे पहले जो पहले बनाया गया उसे नियामक कानून और बाद में बनाया गया उसे अधिनियम बोला गया, याद रखिएगा, ठीक है, ध्यान से। तो चलिए आगे नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट में क्या कर रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट में क्या कर रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा कि व्यापारिक निकाय, जो व्यापारिक निकाय थी ईस्ट इंडिया कंपनी व्यापार के रूप में कर रही थी, व्यापार कर रही थी, उसकी गतिविधियों को समाप्त कर दिया गया। और जब व्यापारिक गतिविधियों को, व्यापारिक निकाय को समाप्त कर दिया गया तो अब क्या हुआ कि अब प्रशासनिक निकाय पूर्ण रूप से, विशुद्ध रूप से क्या बन गया, प्रशासनिक निकाय बन गया। मैंने यहाँ पर कुछ लिखा भी हूँ, देखा यहाँ पर, देखिए यहाँ पर देखिए क्या लिखा हूँ, देखिए यहाँ पर, सॉरी, देखिए यहाँ पर लिखा है कि यहाँ पर लिखा है कि कंपनी के व्यापारिक अधिकार समाप्त हो गया, कंपनी के व्यापारिक अधिकार समाप्त हो गया और अब केवल राजनीतिक अधिकार बच गया, ठीक है। तो व्यापारिक अधिकार समाप्त हो गया, अब केवल राजनीतिक अधिकार बच गया, इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। प्रशासनिक निकाय बन गया, व्यापारिक निकाय खत्म हो गया और प्रशासनिक निकाय बन गया, सिंपल सी बात है। ये सब इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैंने इसमें टिक लगा दिया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद क्या है कि यहाँ पर देखिए सबसे इम्पोर्टेंट है कि सिविल सेवकों के चयन के लिए एक खुली प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, ठीक है। खुली प्रतियोगिता यानी सिविल सेवा जिसका आप तैयारी करते हैं, ठीक है, सिविल सेवा का परीक्षा के लिए एक खुली प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। पूछेगा आपसे किस एक्ट में खुली प्रतियोगिता के सिविल सेवा के चयन के लिए खुली प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, तो वह एक्ट था चार्टर एक्ट 1833 का, ठीक है। इसमें याद रखिएगा। इसमें क्या किया गया, कहा गया कि कंपनी में भारतीयों को किसी भी पद के लिए कार्यालय और रोजगार को हासिल करने से वंचित नहीं करेंगे हम। करें, देखो कितना ऐसे बात हो रहा है, भारतीयों को किसी भी पद से, कार्यालय से, रोजगार से हासिल करने से हम वंचित नहीं, उसे रोकेंगे नहीं। लेकिन क्या हुआ कि यह बोर्ड ऑफ कंट्रोल डायरेक्टर के विरोध के कारण क्या हुआ, इस प्रावधान को भी समाप्त कर दिया गया। फिर आएगा, देखिएगा ना, फिर आएगा सिविल सेवा को भर्ती के लिए फिर आएगा प्रतियोगिता, ठीक है। तो यहाँ पर किसके वजह से, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के विरोध के प्रावधान की वजह से यह क्या हो गया, समाप्त हो गया, बिल्कुल समाप्त हो गया, ठीक है। तो यह हमने देखा कि कौन सा एक्ट देखा, 1833 का एक्ट देखा। इसे अगर हम थोड़ी सी समराइज करें तो यहाँ पर दो चीज़ें निकल के आती है कि कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार समाप्त हो गया और केवल राजनीतिक मतलब अधिकार बच गया, ठीक है। कंपनी के व्यापारिक अधिकार समाप्त हो गया। फिर क्या हुआ कि भारत के बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। उसके बाद क्या हुआ कि मद्रास और बम्बई के गवर्नर की विधायिका शक्ति को वंचित कर दिया गया और किसको दे दिया, भारत के गवर्नर जनरल को विधायिका का असीमित अधिकार दे दिए गए। व्यापारिक निकाय मैंने बताया दिया कि समाप्त हो गया, प्रशासनिक निकाय बन गया, सिविल सेवा के चयन के लिए खुली प्रतियोगिता, यही दो चार चीज़ें हैं जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब चलिए 1853 का चार्टर अधिनियम, यह सबसे अंतिम अधिनियम था। क्या था, यह सबसे अंतिम अधिनियम था, ठीक है। इसमें क्या कहा गया, इसका इम्पोर्टेंट क्या है, तो यह इसका इम्पोर्टेंट यही है कि संवैधानिक विकास की दृष्टि से यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण अधिनियम था। किसके विकास से, तो कॉन्स्टिट्यूशनल से विकास की वजह से यह महत्वपूर्ण है। क्या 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 किया गया है इसमें देखिएगा कि जो गवर्नर जनरल की परिषद की जो विधायिका एवं प्रशासनिक निकाय थी उसको अलग कर दिया गया। क्या किया गया कि गवर्नर जनरल की परिषद के विधायी एवं प्रशासनिक कार्यों को अलग कर दिया गया। ध्यान रखिए कि विधायी और प्रशासनिक कार्यों को अलग, विधायी का मतलब होता है विधायी का जो कानून बनाता है, ठीक है, तो विधायी शक्ति को और प्रशासनिक कार्य को अलग कर दिया गया। याद रखिएगा, आप लोगों को मैंने बताया था कि पिट्स इंडिया एक्ट में आया था, जिसमें क्या कहा गया था, तो उसमें एक चीज़ क्या कहा गया था, सॉरी दोस्तों, उसमें एक चीज़ कही गई थी कि पिट्स इंडिया एक्ट में क्या किया गया था कि राजनीतिक और राजनीतिक और वाणिज्यिक कार्य को अलग अलग कर दिया गया था। लेकिन इसमें क्या कहा गया है, इसमें कहा गया है कि गवर्नर जनरल के विधायक शक्ति और प्रशासनिक कार्य को अलग किया गया है। अगर आपसे पूछे कि गवर्नर जनरल की परिषद की विधायक शक्ति और प्रशासनिक कार्यों को किस एक्ट में अलग किया गया, तो वह था अठारह सौ तिरपन का एक्ट, ठीक है, यह अंतिम एक्ट था। इसमें क्या कहा गया कि और परिषद में क्या जोड़ा गया, छः नए परिषद, छः सॉरी यहाँ पर छः छः नए परिषद और जोड़ दिए गए, छः और जोड़ दिया गया, जिसे हम विधान परिषद कहें, और उसके बाद इसे हम केंद्रीय विधान परिषद का भी नाम देते हैं, ठीक है। तो क्या किए हमने, पहले तो विधायिका परिषद के विधायक और प्रशासनिक कार्य को अलग कर दिया, फिर क्या कहा, फिर इसे विधान परिषद कहा, इसे केंद्रीय विधान परिषद का भी नाम दिया। और यह किस तरह कार्य करती थी, तो यह एक छोटी संसद की तरह कार्य करती थी। किसकी तरह कार्य करती थी, तो छोटी संसद की तरह कार्य करती थी, और जो ब्रिटिश संसद में अपनाई जाती है, छोटी संसद की तरह कार्य करती है, जो प्रक्रिया ब्रिटिश संसद में अपनाई जाती है उसी तरह कार्य करती थी, ठीक है। और यहाँ पर क्या हुआ कि विधायिका को पहली बार क्या हुआ, विधायिका को पहली बार सरकार के विशेष कार्य के रूप में जाना जाने लगा, क्योंकि यहाँ पर एक केंद्रीय विधान परिषद बन गया, विधान परिषद का निर्माण हो गया, छोटी संसद की तरह कार्य करने लगा और पहली बार इसे सरकार के विशेष कार्य के रूप में जाना जाने लगा, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पर मैंने कहा था ना आपको, यहाँ पर भी सिविल सेवा के भर्ती के लिए चयन के लिए प्रतियोगिता व्यवस्था का आरंभ कर दिया गया। वहाँ पर भी किया गया था अठारह सौ तैंतीस में, लेकिन वह बोर्ड ऑफ कंट्रोल के वजह से उसको समाप्त क्या किया, समाप्त कर दिया गया उसके विरोध के कारण। लेकिन यहाँ पर भी सिविल सेवा की भर्ती के लिए चयन है तो खुली प्रतियोगिता व्यवस्था आरंभ किया गया है। सिविल सेवा भारतीय नागरिक के लिए भी खोल दिया गया। किसके लिए खोल दिया गया, भारतीय नागरिक के लिए भी खोल दिया गया। और इसके लिए अठारह सौ चौवन में क्या किया गया, एक मैकाले समिति की भी नियुक्ति की गई थी सिविल सेवा के संबंध में, ठीक। तो यहाँ पर भी सिविल सेवा के भर्ती के लिए खुली प्रतियोगिता व्यवस्था आरंभ कर दिया गया, भारतीय नागरिकों के लिए भी खोल दिया गया सिविल सेवा। उसके बाद भारतीय सिविल सेवा के संबंध में अठारह सौ चौवन में एक मैकाले समिति का भी गठन किया गया, ठीक है। इसके बाद क्या हुआ, इससे क्या हुआ कि कंपनी के शासन को विस्तारित कर दिया गया, कंपनी के शासन को और भी विस्तार कर दिया गया। और उसके बाद और भारतीय क्षेत्रफल किसका शासन हो गया, इंग्लैंड राजशाही के कब्जे में रखने का अधिकार हो गया, इंग्लैंड के जो राजा थे उसके कब्जे में हो गया और कंपनी के शासन को और भी विस्तार कर दिया गया, और भी बढ़ा दिया गया, ठीक है। लेकिन क्या हुआ कि पूर्व अधिनियम के विपरीत अगर देखें तो इसमें किसी निश्चित समय का निर्धारण भी नहीं किया गया कि हम कब संसद द्वारा कंपनी का शासन किसी भी समय समाप्त किया जा सकता है, ठीक है। ये इस, लेकिन पूर्व अधिनियम के विपरीत इसमें किसी भी निश्चित समय का निर्धारण नहीं किया गया कि इससे स्पष्ट होता है कि संसद द्वारा कंपनी का शासन किसी भी समय समाप्त किया जा सकता है, ऐसे कोई भी बात नहीं की गई, ठीक है। इसके बाद इसमें इम्पोर्टेंट बात क्या है कि इस इसने प्रथम बार प्रथम बार क्या किया कि भारतीय केंद्रीय विधान परिषद में स्थानीय प्रतिनिधित्व आरंभ कर दिया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ध्यान रखिए। क्या हुआ तो जो प्रथम बार हुआ कि भारतीय केंद्रीय विधान परिषद, अभी देखा ना अठारह सौ तिरपन में हमने किया कि केंद्रीय विधान परिषद बनाया गया और उसमें स्थानीय प्रतिनिधित्व का भी आरंभ कर दिया। स्थानीय प्रतिनिधित्व मतलब जो लोकल एरिया के लोग होते हैं उसके उन लोगों का प्रतिनिधित्व भी आरंभ कर दिया गया। देखिए गवर्नर, और उसके बाद क्या हुआ कि गवर्नर जनरल की परिषद में छः नए सदस्य में से चार का चुनाव, जो छः नए सदस्य थे उसमें से चार का चुनाव, जैसे कि बंगाल, चार का चुनाव हुआ बंगाल, मद्रास, बम्बई और आगरा की स्थानीय प्रांतीय सरकार द्वारा किया जाना था। याद रखिए किसका, चार का चुनाव बंगाल, मद्रास, बम्बई और आगरा की स्थानीय प्रांतीय सरकार द्वारा किया जाना था। और इस तरह हमने देखा अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट। अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट सबसे अंतिम चार्टर एक्ट था। शुरुआत कब हुआ था? सत्रह सौ तिरानवे में शुरुआत हुआ था। यह अंतिम चार्टर एक्ट था। इंपॉर्टेंट बात क्या है कि विधायी और प्रशासनिक कार्यों को अलग कर दिया गया, एक विधान परिषद बनाया गया, उसे केंद्रीय विधान परिषद कहा गया, छोटी संसद की तरह कार्य किया और पहली बार विधायिका को क्या मिल गया, सरकार के विशेष कार्य के रूप में जाना जाने लगा। सिविल सेवा के भर्ती के लिए खुली प्रतियोगिता का आरंभ किया गया। अठारह सौ चौवन में सिविल सेवा के संबंध में क्या हुआ, एक मैकाले समिति का गठन हुआ, मैकाले समिति का गठन हुआ। उसके बाद क्या हुआ कि कंपनी के शासन को विस्तारित किया गया, इंग्लैंड के राजशाही में विश्वास के तहत कब्जे में रख दिया गया और एक निश्चित समय का निर्धारण नहीं किया गया कि संसद कब कंपनी को समाप्त कर सकती है। इसके बाद क्या हुआ, सबसे इम्पोर्टेंट बात यह हुआ कि भारतीय केंद्रीय विधान परिषद में स्थानीय प्रतिनिधित्व आरंभ हो गया और चार बंगाल में, मद्रास में और कहाँ पर, हाँ, बम्बई और आगरा की स्थानीय प्रांतीय सरकार द्वारा किया जाना था। ठीक है, इस तरह हमने देखा कि दो एक्ट सबसे इम्पोर्टेंट देखा, उसका समरी भी निकाला लास्ट में, और इस तरह हमने सबसे इम्पोर्टेंट चैप्टर को समाप्त कर लिया है। ठीक है, इसके बाद हम अठारह सौ अंठावन का एक्ट पढ़ेंगे जो सबसे इम्पोर्टेंट है। तब तक के लिए जय हिंद। अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ठीक है।